नमस्कार, NMF News पर आप सभी का बहुत स्वागत। मैं हूं आपके साथ Abhishek Pundir. भारत पाकिस्तान के बीच तकरार सीमा पर किस तरीके से चलता है वो तो आप सभी लोग जानते ही हैं, लेकिन अब पाकिस्तान पानी के क्षेत्र में भी, जो समुद्र की सीमा है वहां भी हरकत करने लगा। जो ये विमान, ये जो आप देख रहे हैं, जो नाव आप देख रहे हैं, पाकिस्तानी सुरक्षा एजेंसियों की हैं, जो बॉर्डर पर अक्सर गश्त लगाते हुए देखी जाती हैं। ठीक इसी तरीके से पाकिस्तान की भी और भारत की भी जो नौकाएं हैं, जो सैनिकों की जो नौकाएं हैं वो विचरण करती हुई समुद्र में देखी जा सकती हैं। लेकिन ये जो पाकिस्तान की जो ये नौका थी पीएमएसए, पाकिस्तानी समुद्री सुरक्षा एजेंसी, मतलब इसने 17 नवंबर को 17 नवंबर को इसने भारत के सात मछुआरों को पकड़ लिया, उनका जहाज भी क्षतिग्रस्त हो गया। लेकिन जिस वक्त इन्हें पकड़ा गया पाकिस्तानी सुरक्षा एजेंसी के द्वारा, तब इन्होंने एक इमरजेंसी कॉल की भारतीय कोस्ट गार्ड को, और भारतीय जो कोस्ट गार्ड थे तट रक्षक जहाज अग्रिम ने पाकिस्तान की समुद्री सीमा के करीब तैनात रहते हुए पाकिस्तानी जहाज नुसरत, ये जो जहाज देख रहे हैं आप, इसका नाम नुसरत है, इसका पीछा किया। करीब दो घंटे तक इसका पीछा करने के दौरान भारतीय जहाज ने पाकिस्तानी जहाज को सीधा पैगाम दिया कि किसी भी स्थिति में भारतीय मछुआरों को पाकिस्तानी जहाज नहीं ले जा सकता। रक्षा अधिकारियों ने बताया कि भारतीय तटरक्षक जहाज अग्रिम ने पाकिस्तानी जहाज PMS नुसरत का पीछा कर उसे साफ कर दिया था कि भारतीय जल क्षेत्र में मछुआरों को ले जाना अस्वीकार्य है। मछली पकड़ने वाली नाव काल भैरव पर सवार इन मछुआरों को भारतीय क्षेत्र से पकड़ा गया था। पाकिस्तानी इस जहाज का कहना था, इस सुरक्षा एजेंसी का कहना था कि पाकिस्तानी सीमा में ये लोग घुसे थे तब इन्हें पकड़ा गया, लेकिन ये भारतीय मछुआरे थे जिन्हें भारतीय जाबाजों ने, भारतीय कोस्ट गार्डों ने लगातार दो घंटे तक पीछा करते हुए इनकी जान बचाई। क्योंकि आप जानते हैं अगर एक बार ये पाकिस्तानी जल क्षेत्र में चले जाते, उसके बाद पाकिस्तान भारत के लोगों के साथ अपनी जेलों में क्या कुछ करता है वो शायद बताने की जरूरत नहीं है। इस रेस्क्यू ऑपरेशन में बचाए गए सात मछुआरे मछुआरों की फिलहाल जांच हुई और जांच में स्वस्थ पाए गए। हालांकि आईसीजी के मुताबिक मछुआरों की नाव काल भैरव इस दौरान दुर्घटनाग्रस्त हो गई और वो डूब गई। आईसीजी ने अपने बयान में बताया कि मछुआरों की स्थिति अभी फिलहाल स्थिर है और कोई बड़ी शारीरिक चोट नहीं है। अठारह नवंबर को आईसीजी का जहाज वापस ओखा बंदरगाह पर लौटा, जहां घटना के संदर्भ में एक संयुक्त जांच की गई। इस जांच में पुलिस, खुफिया एजेंसी और मत्स्य विभाग शामिल थे। सारे विभाग इस टकराव और बचाव अभियान के कारणों की जांच पड़ताल शुरू कर रहे हैं।
तो देखा आपने किस तरीके से जैसे पाकिस्तान भारतीय सीमा पर लगातार घुसपैठ करता है, घुसपैठ करने की कोशिश करता है और अगर गलती से कोई भारतीय पाकिस्तान के सीमा में दाखिल हो जाता है तो उसके साथ इतना बुरा बर्ताव करता है जिसे शायद शब्द शब्दों में बयां कर पाना बहुत मुश्किल है। ठीक वैसे ही जल क्षेत्र में भी पाकिस्तान ने गुस्ताखी करने की कोशिश तो जरूर की, लेकिन भारतीय कोस्ट गार्डों ने उसे दौड़ा दिया, उसका जहाज पकड़ा, रुकवाया। अपने जो उसके लोग थे जो मछली पकड़ने के लिए गए थे, उन मछुआरों को छुड़ाया और वापस सुरक्षित हिंदुस्तान उन्हें लेकर आया गया। साथ ही पाकिस्तान को अल्टीमेटम भी ये दे दिया गया कि ये नया भारत है, इसे छेड़ने की गुस्ताखी पाकिस्तान ना ही करे तो बेहतर है। बाकी इस इन जाबाजों, हमारे जो कोस्ट गार्ड हैं उनकी जाबाजी पर क्या है आपकी राय, कमेंट करने में जरूर बताएं। धन्यवाद।